आज हम देखेंगे हार्ड डिस्क का फर्मवेयर। ठीक है, हार्ड डिस्क के फर्मवेयर का क्या इंपॉर्टेंट हमने देख लिया, लॉजिकल देखा, हाँ, सॉफ्टवेयर कैसा निकालते हैं, पी सी बी के रिलेटेड देखा और फिजिकल देखा, ये सब देख लिया। अब हम देखेंगे इसका firmware. What is a firmware, का फर्मवेयर में कहाँ से कहाँ जा रहा है वो देखेंगे हम स्टेप बाय स्टेप। पहले हम देखेंगे हार्ड डिस्क बूटिंग कैसी होती है। तो बूटिंग प्रोसेस बोलो, हार्ड डिस्क स्टार्ट कैसी होगी। ये हमारी हार्ड डिस्क है, ओके। अब इसका बूटिंग कब होगा कंप्यूटर के अंदर, बताओ, कुछ आइडिया है?
आ, सबसे पहले पावर होना है। सबसे पहले
मतलब लैपटॉप का मदर कंप्यूटर का मदरबोर्ड ऑन कर रहा है, ऑन होने के बाद क्या होगा?
ओके, हार्ड डिस्क में पावर आएगी।
हम्म
पावर होने के बाद
बोलो बोलो।
ये इनिशियलाइज होगी और इसके अंदर जो सॉफ्टवेयर है, जो इसकी फर्मवेयर है, वही इसको लोड करेगी।
लोड करेगी,
वो चेक करेगी कि सारा कुछ इनिशियलाइज करके फिर इसको ऑन करेगी। वो फर्मवेयर ही मेनली ऑन करेगी।
ठीक है, ओके। हम इसको देखते हैं स्टेप बाय स्टेप, ठीक है। तो बूटिंग प्रोसेस में हम पहले मदरबोर्ड को कंप्यूटर स्टार्ट करते हैं। स्टार्ट मतलब पावर बटन दबाते हैं। उसमें मदरबोर्ड क्या है, मदरबोर्ड का मेन बायोस है। हाँ, मदरबोर्ड में बायोस स्टार्ट होता है, BIOS basic input output system, जिसका इसका फर्मवेयर होगा मदरबोर्ड का, वो स्टार्ट होगा। बायोस लोड हो जाने के बाद मदरबोर्ड ओके है तो ये बायोस पहले कहाँ ले जाएगा, तो कि हार्ड डिस्क का रोम में ले जाएगा, हार्ड डिस्क की रोम में ले जाएगा। ये हार्ड डिस्क के अंदर जो रोम है उस रोम चिप में आएगी। इस रोम में जो डाटा है उसको कहाँ ले लेगा, रैम में, मतलब बफर आई सी में लोड करेगा। रोम को बफर आई सी में लोड करेगा। पहले मदरबोर्ड का बायोस लोड हुआ, फिर हार्ड डिस्क की रोम उसको रैम में लिया, उसको प्रोसेस करा। प्रोसेस करने के बाद as per the RAM, as per the ROM का डाटा जो है उसके हिसाब से स्पिंडल मोटर रोटेट होगी और वहां पर एक लोकेशन दिया होगा जो सर्विस एरिया का लोकेशन है कि यहाँ से रीडिंग स्टार्ट करना, वो रोम के अंदर लिखा हुआ है। तो पार्ट वन जो है हमारा फर्मवेयर वो यहाँ से लोड हो रहा है और पार्ट टू के लिए यहाँ पर लोकेशन बहुत कम स्पेस है, रोम के अंदर बहुत कम स्पेस है। तो ये क्या करेगा, रोम फिर इसके सर्विस एरिया का जो लोकेशन दे रहा है कि ये पार्टिकुलर सिलेंडर हेड वहाँ पर जाके बाकी का रीड करना है, तो ये क्या करेगा, यहाँ पर जो हमारा स्पिंडल मोटर है वहाँ से ये पार्टिकुलर वो एरिया से रीडिंग चालू करना चाहिए। तो पार्ट टू के लिए ये डाइवर्ट करेगा ये, तो पार्ट टू का जो फर्मवेयर वो हमारे सर्विस एरिया Service area of hard disk से स्टार्ट करेगा रीडिंग, बाकी के मॉड्यूल यहाँ से लोड करेगा। यहाँ कुछ मॉड्यूल होंगे, बाकी मॉड्यूल यहाँ पर होंगे। तो पार्ट वन यहाँ पर है, पार्ट टू यहाँ पर है। अगर ये सब मॉड्यूल बराबर है, मॉडल नंबर, सीरियल नंबर, कोई एरर नहीं है, तो यहाँ से फिर कहाँ जाएगा? Master boot record of the hard disk. तो ये जो है वो हमारा फर्मवेयर रिलेटेड काम है। अगर इसमें एक फाइल करप्ट है जो इंपॉर्टेंस है, मॉडल नंबर है या साइज है या पी लिस्ट है, जी लिस्ट है, ये सब डिटेल है, अगर यहाँ कुछ खराब है तो हार्ड डिस्क क्या होगा, बूटिंग में नहीं जाएगी, डिटेक्शन में नहीं आएगी। अगर यहाँ तक आ गई मतलब हार्ड डिस्क डिवाइस मैनेजर में डिटेक्शन में आ रही है। तो ये जो फर्मवेयर रिलेटेड प्रॉब्लम्स होगी बीच में, अगर यहाँ कुछ भी मॉड्यूल करप्ट है या बैड सेक्टर्स है या ऐसा कुछ भी है, तो ये क्या करेगा, आपको मास्टर बूट रिकॉर्ड तक जाने नहीं देगा। तो ये जो फर्मवेयर्स में क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही है वो हम इसमें देखेंगे फर्मवेयर इश्यूज में। ठीक है, तो पहले तो कंप्यूटर स्टार्ट करेंगे, मदरबोर्ड स्टार्ट होगा, इनको पावर मिलेगा। देखो उससे पहले मदरबोर्ड को जैसा बायोस स्टार्ट करा तो पहले आईसीज को पावर मिलेगा, सब आईसीज ओके हैं तो अभी वो रैम को रीड करेगा। रैम को रीड करने के बाद उसका जो डाटा है वो रोम में लेगा, रोम में से हमको प्रोसेस करेगा। फिर सर्विस एरिया का भी डाटा कहाँ लेगा, रोम में लेगा। ठीक है, तो सर्विस एरिया में से तो रीड नहीं कर पाएगा, तो उसको भी क्या करेगा, रोम में लेके फिर उसको रीड करेगा। तो ये काम हमारा बेसिक बूटिंग सीक्वेंस है। बोलो।
सर्विस एरिया में जो डाटा होगा वो पहले रोम में आएगा।
नहीं, रोम का पार्ट वन है, उसका अदर्स फाइल्स जो है वो सर्विस एरिया में, क्योंकि रोम में हमारा पाँच सौ बारह या दो टू फिफ्टी सिक्स ही डाटा आ सकता है।
हाँ, वो सर्विस एरिया में तो पार्ट वन को यहीं रीड कर लेगा, सेकेंडली पार्ट टू को वहां जाकर रीड करेगा।
हाँ देखो, डायरेक्ट सर्विस एरिया में नहीं जा पाएगा। क्यों?
क्यों?
प्लेटर को कौन घुमाएगा, उसका कमांड कौन देगा, हेड कौन सा एक्टिवेट कराएगा, कहाँ पर से जाके रीड करना, वो डिटेल कहाँ से लेगा, तो कि वो रोम में से लेगा। तो क्या रोम क्या करेगा, उसको लोकेशन देगा, इतना हेड है, इतना मॉडल है, ये है। अब मोटर को घुमाएगा पहले, हेड पार्किंग में से बाहर निकलेगा, वो वो लोकेशन पे जाएगा जो रोम बता रहा है कि ये लोकेशन पे जाना, वहां से बाकी की फाइल रीड करना है। समझ में आई बात?
ठीक,
तो उसके लिए रोम इंपॉर्टेंट है, और वही रोम चाहिए जो वो हार्ड डिस्क की रोम है, क्योंकि इसका जो रोम का लोकेशन, सर्विस एरिया का लोकेशन कहाँ पर स्टोर है, रोम में। अगर मैंने ये रोम निकाल ली पीसीबी बदलने के बाद, ना दूसरा रोम डाला, तो वो लोकेशन कुछ और बताएगा, वो उसके साथ मैच नहीं होगा। ठीक है, तो ये आपको समझ में आना चाहिए कि क्या है, कहाँ से कहाँ जा रहा है। ये चीज़ हमने यहाँ बताई है। हम्म रो hard disk power first step to check the electronics component, पहले इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट गया, फिर चेक the electronics component, फिर रोम चेक करेगा, स्टेप बाय स्टेप ऐसा आगे जाएगा। उसी को डिटेल में दिया हुआ है। हम्म बूटिंग सिस्टम। नेक्स्ट, अब what is a service area?
What is a service area?
Service area service area जो कंपनी के द्वारा सेट किया जाता है, जिसमें हार्ड डिस्क की अपनी सारी सेटिंग्स होती हैं, उसके फर्मवेयर है, उसके सॉफ्टवेयर हैं और जो भी उसकी डिटेल्स हैं सारी, model number, part number, वो सब।
Hmm okay, उसको बोलेंगे फर्मवेयर। तो पहले हम देखते हैं what is a firmware. Okay, firmware मतलब जैसे हमको कंप्यूटर चलाने के लिए हमको ओ एस की ज़रूरत है, मदरबोर्ड को स्टार्ट होने के लिए क्या चाहिए हमको, BIOS.
ठीक है। BIOS,
इसी तरह हार्ड डिस्क को पूरा फंक्शन लाने के लिए क्या होगा, फर्मवेयर चाहिए।
firmware,
फर्मवेयर is a कुछ नहीं, मॉड्यूल्स होंगे। अब उसमें कुछ इंपॉर्टेंट मॉड्यूल्स हैं, कुछ सेक्टर्स क्लस्टर के लिए मॉडल है और कुछ नॉन इम्पोर्टेंट है, नहीं भी होगा तो चलेगा ऐसा। हम्म ये हमारे डाटा के लिए मॉड्यूल्स हैं, डाटा इंपॉर्टेंस है, ऐसे तीन टाइप के मॉड्यूल्स हैं। तो मॉड्यूल्स मतलब एक कुछ नहीं, एक एक हर चीज़ की एक एक फाइल। जैसे मॉडल नंबर है उसकी एक फाइल होगी, सीरियल नंबर है उसकी एक फाइल होगी, पासवर्ड है उसकी एक फाइल होगी, ये सब की अपनी अपनी एक एक फाइल है। वो आपको लिस्ट बताएंगे पूरे मॉड्यूल के, तो वो मॉड्यूल में आपको एक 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 मॉड्यूल मिलेगी। डब्ल्यू डी का दिमाग अलग, सीगेट का अलग, तोशिबा का अलग, सबका अपना अपना प्रोसेस अलग अलग है। फाइल तो होगी, हर में फर्मवेयर तो होगा, लेकिन सबका प्रोसेस अलग अलग है। तो फर्मवेयर में क्या होगा, अलग अलग होगा। अब ये फर्मवेयर कहाँ स्टोर होता है, वही बताया part one.
service area,
हम पार्ट वन समझते हैं, स्टार्टर रोम जो बोलते हैं वो रोम में है, और पार्ट टू का है सर्विस एरिया।
service area जो प्रोडक्ट पे।
ये कौन डाल के देता है, मैन्युफैक्चर के टाइम पे ये स्टोर होके आता है। मैन्युफैक्चर करने वाले इसका एक अपना पूरा सेटअप वेटअप वेटअप पूरा पी लिस्ट जी लिस्ट ये जितना भी डाटा है वो सर्विस एरिया में डालता है। ठीक है।
ठीक
अब सर्विस एरिया कहाँ पर है, देखो ये हमारी हार्ड डिस्क है, प्लेटर की एक साइड है। हाँ, मैन्युफैक्चर जब देता है हार्ड डिस्क तो क्या करता है, यहाँ पर ये हमारा जीरो ट्रैक है, जीरो ट्रैक है।
ठीक है।
यहाँ पर से माइनस वन टू थ्री ये सब one two three four five six seven ऐसा सिलेंडर्स नंबर है। और जो इसके नीचे जो जा रहा है उसमें क्या बोलेंगे, minus one minus two minus three ऐसा सिलेंडर्स है। इसको बोलते हैं सर्विस एरिया, और इसको क्या बोलते हैं, नेगेटिव सिलेंडर, नेगेटिव सिलेंडर्स।
ये नॉर्मल यूजर इसको यूज नहीं कर सकता। नॉर्मल यूजर कहाँ से कहाँ यूज कर सकता है, यहाँ से यहाँ। अब उसने दो पार्टीशन बनाया तो सी ड्राइव को ये ले लिया, डी ड्राइव को ये ले लिया, ऐसा जैसा भी पार्टीशन करा उसके हिसाब से चलेगा। तो ये हमारा यूजर्स एरिया है और ये जो हमारा है वो सर्विस एरिया है। उसके लिए स्पेशल सॉफ्टवेयर चाहिए, नॉर्मल यूजर्स उसको यूज़ नहीं कर सकता, कोई कमांड भी यूज़ नहीं कर सकता। उसके लिए जो हम करते हैं एम आर टी या पी सी थ्री थाउजेंड या डॉल्फिन या W D R, S T R, F three tools, ये सब बहुत सारे टूल्स आते हैं। ठीक है, ये कंपनी जब भी हार्ड डिस्क देती है तो डाटा यहाँ भर के देती है और ये खाली रहती है। ठीक है, ये एक प्लेटर की बात कर रहा हूँ। अभी इसमें क्या हो सकता है, प्लेट एक, दो या तीन भी प्लेट हो सकती है या दो भी हो सकती है। देखो यहाँ पर कितनी प्लेटर है, वन टू थ्री, हेड कितने हैं, सिक्स।
तीन छः
अब सर्विस एरिया कहाँ पर स्टोर होगा,
जीरो।
ओनली जीरो पे मेन, और उसका बैकअप यहाँ पर है, यहाँ पर कुछ भी स्टोर नहीं होगा। अभी कुछ हार्ड डिस्क में थोड़ा बहुत डाटा है, टू थ्री में भी आता है, लेकिन ज़्यादातर हेड जो प्राइमरी है वो ये है और ये बैकअप है, इसको बैकअप बोलते हैं, प्राइमरी और बैकअप है। ठीक है, तो प्राइमरी पहले यहाँ से रीड करना चाहेगा, अगर यहाँ एरर आ रही है तो वो उसी की फाइल यहाँ पर भी लोकेशन है, तो यहाँ से रीड करेगा, वही एरिया वही लोकेशन पे। अगर यहाँ से भी नहीं मिल रही है तो वो देगा एरर कि भाई ये फाइल not found, या मॉडल नंबर गलत है, या पासवर्ड नहीं है, ये नहीं, वो जो भी है एरर, जो भी फाइल के रिलेटेड प्रॉब्लम्स है वो यहाँ पर एरर देगा। ठीक है, तो ये फर्मवेयर क्या इंपॉर्टेंस है इसके हिसाब से करेंगे।
तो ये
बोलो।
उसका बैकअप ये दो जगह पे है, यहाँ यहाँ पे भी है और यहाँ पर भी है।
हाँ
अब यहाँ भी करप्ट हो गया, यहाँ भी करप्ट हो गया, फिर सॉफ्टवेयर कहाँ से उठाता है?
हाँ, तो फिर रुक जाएगा, फिर हमको कॉपी करना पड़ेगा, वही हम रिपेयर करते हैं।
तो वो बैकअप कहाँ होता है?
हमारे पास होते हैं दूसरे कंप्यूटर, जैसे हमारा desktop motherboard, laptop motherboard का बायोस उड़ जाता है तो हम कहाँ से लाते हैं, कोई डंप में से निकालते हैं, डंप में से निकालते हैं या इंटरनेट से डाउनलोड करके उस फाइल को डालते हैं।
अच्छा, वो अपने पास होता है। ओके, डंप में से निकाल।
अब यहाँ भी ऐसा है कि ये हमारी प्लेटर है, अब ये एरिया डैमेज हो गया, बैड सेक्टर्स हो गया, यहाँ पर हमारा बहुत मॉड्यूल वन था या कुछ भी इंपॉर्टेंट मॉड्यूल है, अब ये मॉड्यूल करप्ट हो गया दोनों तरफ से, तो अब हम क्या करेंगे, तो किसको रिपेयर करना है तो बाहर से मॉड्यूल डालना पड़ेगा इसमें, या ये लोकेशन बदल के कोई और लोकेशन पे डालना पड़ेगा। ये सिलेंडर खराब है, दूसरा सिलेंडर, तीसरा सिलेंडर, बहुत जगह है हमारे पास। अब इसकी स्पेस हम जब कैलकुलेशन करेंगे तो पता चलेगा। ठीक है, तो ये चीज हमारा इंपॉर्टेंट। नेक्स्ट, जैसे सर्विस एरिया में क्या क्या आता है वो हम देखते हैं। ओके, तो पार्ट वन समझ में आया, रोम में है, और पार्ट टू कहाँ है, इसका भी एग्जांपल दिया है हमने।
पार्ट वन यहाँ पर होगा, हमारा पीसीबी में होगा, और पार्ट टू हमारा क्या होगा, service area,
Service area on platter.
ठीक है, प्लेटर के ऊपर, वो भी जीरो और वन में, टू और थ्री और फोर फाइव में कुछ नहीं होगा, जीरो और वन में होगा, ठीक है। ये हमारा पार्ट वन पार्ट टू यहाँ पर होगा। नेक्स्ट आगे चलते हैं। तो अब what is an firmware, कैसे कैसे होते हैं मॉड्यूल्स, क्या क्या होते हैं उसमें। हम्म पहले हम सर्विस एरिया का लोकेशन देखते हैं, कैसा स्टोर होता है इसमें सर्विस एरिया का लोकेशन। अब यहाँ पर एक एग्जांपल लेते हैं, सर्विस एरिया, हार्ड डिस्क का सर्विस एरिया है। एक हार्ड डिस्क का एग्जांपल ले लेते हैं, एक one T B hard disk है, देखो एक हार्ड डिस्क ले लेते हैं, W D one zero E A C S zero zero Z J B zero, ये एक हार्ड डिस्क है, ठीक है।
ठीक है।
ये हार्ड डिस्क का कितना यूज है, ओके, ये हार्ड डिस्क है, हाँ, इस कौन सी फैमिली है, हल्क फैमिली है, और कितनी है, one T B, यहाँ दिखाई दे रहा है, इसका पता आ जाएगा one T B hard disk है, ठीक है।
ठीक है। One
इसकी कितनी कॉपी होगी, two copies of service area. कितनी जगह पे कॉपी होगी सर्विस एरिया के हमारे। एक की साइज क्या है, छब्बीस एम बी, एक साइज कितनी है, छब्बीस M B, okay, छब्बीस एम बी का इसका टोटल साइज है। अब इसमें टोटल प्लेटर कितने हैं वो हम देखते हैं, ओके। तो इसके लिए जो सर्विस एरिया है वो एरिया कितना इसने अलॉट करा है, छब्बीस एम बी, इसमें छब्बीस एम बी। कैसा पता चलेगा, तो कि इसको टोटल कितने दिए, one eight two eight zero sector per track, okay. कितने सेक्टर है एक ट्रैक पे, one two eight zero. Total sector कितने हैं इसके, सेक्टर, और एक बाइट्स कितना है, five one two. Multiply by करेंगे तो क्या होगा, one two eight zero into eighty six into five one two, तो एक एरिया में कितना हुआ,
fifty two M
एक प्लेटर के अंदर, हम्म एक दो तीन प्लेटर के अंदर। अब इसमें हेड कितने हैं, चार, चार प्लेटर है, head zero, head one, head two, head three, head four, head five, six और सेवन, इस तरह चार प्लेटर है। अब यूज कितना हो रहा है, ये यूज हो रहा है, ये यूज नहीं होगा,
B.
ठीक है, तो यहाँ पर क्या है देखो, the drive has eight surface, हाँ, head zero to seven and the service area modules copied on the surface mapped to head zero और वन। तो अभी कितना वेस्टेज गया हमारा? The rest of the reserve area is not in use. As such the total reserve area size on such drive is approximately four fifty one. Four fifty M B में से कितना यूज हो रहा है? फिफ्टी टू, मतलब four fifty minus fifty two मतलब थ्री नाइन्टी एट यूजलेस है। हम्म हाँ, तो हम क्या कर सकते हैं, अगर कोई एरिया में हमारा कुछ मॉड्यूल करप्ट है तो उसको दूसरे लोकेशन में भी डाल सकते हैं, उसको मॉड्यूल शिफ्टिंग बोलते हैं।
इतनी स्पेस पड़ी है हमारे पास, तो वो उसको लोकेशन देनी पड़ेगी हमें।
हाँ, वो आता है, उसमें सॉफ्टवेयर आता है कि भाई यहाँ पर एरर दे रहा है, क्यों एरर दे रहा है? क्योंकि इसका जो स्टोरेज है वो ख़राब हो गया, बैड सेक्टर्स हो गया, तो हम इसको मॉड्यूल रिलोकेशन कर सकते हैं या स्पेस रिलोकेशन। ये सब एम आर टी में ये ऑप्शंस आते हैं, तभी वो चालू होगा, नहीं तो नहीं होगा। बोलो कोई डाउट्स है?
नो डाउट
तो ये इसका स्पेस होता है, सर्विस एरिया का स्पेस। नेक्स्ट आगे चलते हैं, क्या हुआ? ओके, तो ये अलॉटमेंट इस तरह होता है। इसका जो हेड जीरो वन यहाँ डाटा है, यहाँ कोई डाटा नहीं है। ओके, अब फर्मवेयर में क्या क्या काम आता है?
ये सर्विस एरिया हर प्लेटर पे है,
जीरो और वन स्पेस दिया हुआ है, लेकिन भरा किसमें है?
स्पेस दिया जीरो
जीरो और वन में। ठीक है, मैंने वही बताया ना आपको। तो ये जगह दी है, इतनी इतनी जगह रिजर्व रखी है क्योंकि सिलेंडर तो वहीं आएगा।
मैंने
जैसे ये है हमारा एरिया, यहाँ डाटा रखा हुआ है, यहाँ कुछ डाटा नहीं है, जगह वही है क्योंकि सिलेंडर तो आएगा हेड जीरो, तो हेड वन हेड टू में देगा, थ्री फोर में नहीं यूज।
जगह दे रखी है
अब इसमें कुछ छुपी हुई हिडन कुछ डालना हो तो डाल सकते हैं, लेकिन वो सब ऑप्शन है, वो हम लोग नहीं कर सकते। कुछ ऐसा डाटा कि किसी के हाथ में नहीं आए, वो भी इसमें ऐसा रिजर्व एरिया है तो वहाँ डाल सकते हैं। ठीक है, अब हम क्या क्या कर सकते हैं, फर्मवेयर कब कब की रिक्वायरमेंट है, फर्मवेयर रिक्वायरमेंट क्या क्या फर्मवेयर टूल से हम कर कर सकते हैं, एग्जाम्पल बताओ।
से
देखो, एक तो पहला है हमारा पासवर्ड, पासवर्ड रीसेट करना है,
पासवर्ड रीसेट कर सकते हैं और स्मार्ट एरर ठीक हो सकता है, मॉडल नंबर गलत आ रहा है तो वो ठीक हो सकता है,
हाँ, और smart error, मॉडल नंबर,
सीरियल नंबर गलत आ रहा है या कुछ और एरर आ कुछ और भी एरर हो सकते हैं।
serial number, क्या बोलो एग्जाम्पल।
आ, हार्ड ड्राइव स्लो चल रही है, may be
hmm slow responding,
slow responding कर रही है और डिटेक्ट हो रही है लेकिन आगे मूव नहीं, रन नहीं हो रही, ऑपरेटिंग सिस्टम रन नहीं हो रहा है, या समटाइम
हाँ कोई मॉड्यूल करप्टेड है,
तो रन नहीं हो रही।
हाँ रोम की एरर है, रोम रीड राइट करना है, हाँ मॉड्यूल रीड राइट या रिपेयर करना है,
एक डिस्क रीड एरर होता है, वो भी इसी में, डिस्क रीड एरर।
हाँ वो भी सॉल्व होंगे इसमें अगर कोई प्रॉब्लम है तो, ठीक है। देखो दूसरी दूसरा दूसरा मैं भूल रहा, स्लो रिस्पॉन्डिंग और हाँ हेड चेक करना है, हाँ अगर एक को डिसेबल करना है उसको डिपो भी बोलते हैं, हम्म ये सब देख सकते हैं। दूसरा मोटर, हार्ड डिस्क की जो मोटर है उसको स्टॉप करना या स्पिन करना, मतलब हार्ड डिस्क की मोटर को रुकवा देना, इसकी हार्ड डिस्क की स्पिन हो रही तो ये कब आता है, हॉट स्वैपिंग करते हैं, हॉट स्वैपिंग करना पड़ता है। हॉट स्वैपिंग मतलब ये हार्ड डिस्क ओके, ये हार्ड डिस्क ओके, इसकी पीसीबी खराब है, ये पेशेंट डोनर है, तो हम इसको चालू लगाएंगे, इसका जो फर्मवेयर है वो रोम में रीड करके रेडी रखेंगे, फिर इसी को चालू में ही इधर लेना है, लेकिन इसकी मोटर स्टॉप करेंगे, इसकी मोटर लगा के इसकी मोटर स्टार्ट करेंगे। ये उसको उल्लू बनाते हैं कि पीसीबी ये इसकी इसके साथ रीड करने के बदले इसमें रीड करके उसका फर्मवेयर बैकअप मतलब वो सब करने के लिए उसको हॉट स्वैपिंग करना है। इस हॉट स्वैपिंग में हमको क्या करना पड़ता है, मोटर स्टॉप स्टार्ट करना फंक्शन। हाँ अच्छा, डिफेक्ट लिस्ट, हाँ डिफेक्ट लिस्ट, डिफेक्ट लिस्ट है, पी लिस्ट बोलते हैं, जी लिस्ट है, वो बढ़ाना या ट्रांसलेट करना या क्लियर करना, हाँ ट्रांसलेट, क्लियर, हाँ रीजनरेट, ये सब इसमें कर सकते हैं। और zone disable, zone disable, suppose मैंने हार्ड डिस्क का जोन बताया था, क्या बताया जोन, कि हार्ड डिस्क में ऐसे जोन होते हैं अलग अलग, ये हार्ड डिस्क है इसमें जोन दिया हुआ है, ये जोन में यहाँ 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 पार्टीशन है, एक एग्जाम्पल। अब ये जोन हमारा ख़राब दिखा रहा है तो उसके लिए अक्खे हार्ड डिस्क बंद नहीं कर देंगे, हम क्या करेंगे, इस जोन को डिसेबल करेंगे तो बाकी हार्ड डिस्क यूज़ कर सकते हैं। जो एरिया ज़्यादा डैमेज है उसको हम डिसेबल कर सकते हैं। इसमें सेक्टर ज़्यादा डैमेज है तो ये अक्खा जोन डिसेबल कर देंगे, तो पाँच सौ जी बी का थोड़ा बहुत कम होगा लेकिन काम हो जाएगा। तो जोन डिसेबल करने के लिए भी ये यूज़ करते हैं, डिसेबल। ओके, जोन डिसेबल है। फिर ट्रांसलेट रीजनरेटर इसको बोलते हैं, रीजनरेटर। फिर डिस्क टू डिस्क कॉपी, ये सबसे इंपॉर्टेंट है।
ये बहुत इंपॉर्टेंट है।
ये क्या चीज़ है?
डिस्क टू डिस्क मतलब मेरी हार्ड डिस्क बहुत वीक है, उसका डाटा इंपॉर्टेंट है, उस हार्ड डिस्क में बहुत सारे बैड सेक्टर्स बढ़ रहे हैं, उस हार्ड डिस्क का एज it is cluster की जो कॉपी है वो नई हार्ड डिस्क में मैं बैकअप ले लूँगा। अब क्या होगा, नई हार्ड डिस्क जल्दी से रीड होगी, उसमें स्ट्रक्चर बना देगा, सब फटाफट हो जाएगा। तो डिस्क टू डिस्क कॉपी है।
इस, इसको फिर से एक्सप्लेन करिए।
डिस्क टू डिस्क कॉपी, जैसे हमारे ये पेशेंट है, ये डोनर है, अब ये बहुत जूनी है वन टी बी की, ये नई हार्ड डिस्क मैंने मार्केट से खरीद ली। अब इसमें जो एरिया है, सेक्टर्स है, वो रीडिंग में बहुत टाइम लगाएगा।
नॉर्मल अगर कंप्यूटर में करते हैं
हाँ, नॉर्मल कंप्यूटर में बहुत टाइम लगाएगा। तो हम इस सॉफ्टवेयर में क्या करेंगे, एक एक क्लस्टर की एज it is जो इमेज है वो इमेज बना के इसमें डाल देंगे। वही हार्ड डिस्क है लेकिन इसकी इमेज इसमें आ गई। अब इसमें जो रीडिंग में टाइम लगा रहा है वो नहीं लगाएगा। अब यहाँ पर क्या होगा, दूसरी हार्ड डिस्क में आपका रीडिंग फटाफट होगा क्योंकि उसके सेक्टर्स के अच्छी है, मतलब वन टी बी का वन टी बी में ही इमेज बनेगा, या टू टी बी में वन टी बी बनाएगा, वन टी बी वेस्ट करेगा। तो वो इमेज टू इमेज कॉपी करेंगे, उसमें टाइम लगता है, कोई पाँच घंटे, कोई आठ घंटे, कोई दो दिन तीन दिन भी लगता है इमेज में, जैसे डिपेंड इसकी रीडिंग। तो ये क्लस्टर टू क्लस्टर जैसा इमेज इसमें है वैसा इसमें बनाएगा, ठीक है। तो ये हम लोग फर्मवेयर में डाटा कॉपियर भी आता है कुछ डिवाइसेस में, डाटा टू डाटा कॉपी।
इसका क्या बेनिफिट है? इतना इम्पोर्टेंट क्यों है मतलब ये?
अभी हम इसमें डाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, कस्टमर्स का रीड नहीं कर रहा है, बार बार एरर दे रहा है, तो क्या करेंगे?
हम्म
कस्टमर रेडी है पे करने के लिए, हमको डाटा इंपॉर्टेंट है, कस्टमर्स को निकाल के देना है। अब ये कभी दिखाता है कभी नहीं दिखाता, कभी बैड सेक्टर दे रहा है या एरर है या कुछ भी ऐसा है। अब इसका डाटा मुझे निकालना है तो क्या करेंगे? अगर ये रीड कर रही है तो मैं my computer में भी देख लो या डाटा एक्सट्रैक्टर में भी देख लो, तो आपको डाटा आराम से दिखाएगा और कॉपी कर लिया, लेकिन वो कॉपी होने नहीं दे रहा है क्योंकि उसके अंदर सेक्टर्स बहुत डैमेज है।
हम्म
इसे बहुत सब सॉफ्टवेयर्स आते हैं, ऑटोलॉ है, डिस्क कॉपियर है, डिस्क कंपेयर है, और दो तीन और आते हैं। अब इसमें पी सी थ्री थाउजेंड में भी कॉपियर आता है, एम आर टी में कॉपियर आता है, डी एफ एल में भी कॉपियर आता है, इस सब में कॉपियर आते हैं। वो कॉपियर में क्या करते हैं, इसकी इमेज एज it is उठा के यहाँ डालना है। अगर डिटेक्शन में मॉड्यूल वॉड्यूल रिपेयर कर लेने के बाद उसको एज it is copy कर लो दूसरी हार्ड डिस्क में। दूसरी हार्ड डिस्क में करने के बाद अब ये hard disk easily my computer में चलती हो जाएगी, या उसको बना लेना है, ये हिसाब से करना पड़ता है।
हम्म
तो डिस्क टू डिस्क कॉपी ये सब रिपेयर करने के बाद ये होगा, नहीं तो नहीं होगा, ठीक है। और कुछ?
ठीक।
हाँ, scan, surface scan, surface scan करना है, देखना है कितने बैड सेक्टर्स है क्या, वो भी इसमें काम कर सकते हैं। और C H S to L B A, हाँ, या L B A to C H S, जो भी देखना हो। पता है ना C H S L B A, कौन से सिलेंडर, एल बी ए मेरा सपोज दस हज़ार है, वो कौन से सिलेंडर पे है, कौन से हेड है, कौन सा सेक्टर है, वो देखना हो तो उसमें आप देख सकते हैं, ठीक है। और हाँ, मॉड्यूल रिलोकेशन लिखा है, module relocation, hmm module relocation, module को रिलोकेट करना है, दूसरी जगह कहीं ले जाना है, उसके लिए भी हम फर्मवेयर यूज करते हैं।
नहीं,
अब जैसा फर्मवेयर यूज करते हैं उसके हिसाब से आपके टूल्स यूज होंगे, ठीक है।
ठीक है।
कोई डाउट्स है तो बोलना।
नहीं, ओके।
तो यहाँ तक हमारे ये सब काम के लिए हमको फर्मवेयर रिक्वायरमेंट है। अभी ज़्यादातर हार्ड डिस्क में सब फर्मवेयर प्रॉब्लम्स आती है, सिक्सटी फिफ्टी सिक्सटी परसेंट तो यही प्रॉब्लम है।
ओके।
तो अभी ये इंपॉर्टेंट है, ये इजीली कमाना है। फिजिकल में आपको हार्ड डिस्क खोलना है, हेड बदलना है, प्लेटर बदलना है, सक्सेस हुआ नहीं हुआ, यहाँ कोई मेहनत नहीं है, सिर्फ कंप्यूटर में लगाया, अगर हो गया रिपेयर तो आपका इजीली चार्ज निकल सकता है, ठीक है। तो ये फर्मवेयर रिक्वायरमेंट है। अब मॉड्यूल्स, हम मॉड्यूल्स के बारे में देखते हैं, कौन से मॉड्यूल्स कहाँ कैसे इंपॉर्टेंट होते हो। मॉड्यूल्स दो टाइप के हैं, एक तो डाटा मॉड्यूल्स, एक मैनेजमेंट मॉड्यूल्स जो उसको मैनेज करता है, और एक टेक्नो मॉड्यूल्स, बराबर। डाटा मतलब डाटा रिलेटेड कौन सा डाटा कहाँ है, पी लिस्ट जी लिस्ट, वो सब यहाँ पर आएंगे। अब इसके कुछ एग्जांपल देते हैं कि एक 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 मॉड्यूल की फाइल होगी, जैसे एल डी आर फाइल्स, हाँ लोडर बोलते हैं, जो मेन फाइल होगी, डायरेक्टरी होगी, हाँ स्मार्ट एरर, हाँ ये सब अलग अलग फाइल होंगी। Smart data, smart log, serial number, model number, password, bad block table जैसे टी लिस्ट, पी लिस्ट, हाँ program overlay, zone table, servo, ये सब अलग अलग फाइल्स होगी। ये मॉड्यूल्स की फाइल्स है इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो जोन पर सर्वो, ये सब का अपना अपना काम है।